फिट रहने के लिए हड्डियों का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है और हड्डियों को मजबूती कैलशियम और विटमिन D से मिलती है इन दोनों के कमी से हड्डिया कमजोर और खोकली हो जाती है लेकिन शायद आप इस बात से अंजान है कि आपके फेवरिट खाने की लिस्ट में कई ऐसी चीजे शामिल होती है जिनको खाने से हड्डियों के density कम हो जाती है और हड्डिया खोकली हो जाती है तो हम आपको बताते हैं वो क्या चीजे हैं सबसे पहले नमक की बात करते हैं नमक खाना जितना जरूरी होता है उतना खतरनाग भी हो सकता है अगर उसकी मात्रा ज्यादा हो जाए तो ऐसे में हड्या कमजोर हो जाती है दरसल नमक में सोडियम होता है जो बॉडी में जाने के बाद केल्शियम को यूरीन के माध्यम से बॉडी से बाहर निकाल देता है हड्डियों को खोकला बनाने का एक कारण cold drinks भी है cold drinks में carbon dioxide और phosphorus पैय जाता है जो हड्डियों को खोकला कर देता है आपको जानकर हैरानी होगी कि चॉकलेट भी हड्डिया कमजोर बनाती है ज्यादा चॉकलेट खाने से बॉडी में शुगर और oxalate की मात्रा बढ़ जाती है जिससे केल्शियम एब्जॉर्ब नहीं हो पाता शराप पीने से बॉडी में केल्शियम की मात्रा कम होने लगती है जो हड्डियों की कमजोरी का कारण बनती है इसके अलावा चाय और कॉफी का ज्यादा सेवन करने से भी हड्डिया कमजोर हो जाती है क्योंकि इसमें मौजूद कैफीन हड्डियों की सेहत के लिए बहुत ही हानिकारक होता है